Hey guys, this me Hasan and welcome to Hassan Academy. हम लोग इस चैनल में ज़्यादातर फार्मा रिलेटेड टॉपिक डिस्कशन करते हैं, mostly GPAT and NIPER J double related video discussion होते हैं। तो देखो आज का जो टॉपिक है ये भी कहीं ना कहीं niper रिलेटेड ही है। तो इस चैनल में ऑलरेडी हम लोग काफ़ी सारे niper रिलेटेड वीडियो डिस्कशन किया है। तो आज का टॉपिक क्या है देखो, pros and cons of new departments in NIPER. तो कुछ niper में कुछ नया department आ चुका है जो पहले दूसरे niper में था, बट इस पर्टिकुलर niper में अभी आया है। और एक department ऐसा भी है जो इस बार ही पहली बार आया है। तो ये नया department जब कोई भी इंस्टीट्यूट में आता है और पर्टिकुलरली niper में आता है तो किस तरह का आप आ, उसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज होता है उसका रिगार्डिंग थोड़ा बहुत बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बोल दूं कि अगर आप इस चैनल में नया हो तो आप मेरा चैनल को Subscribe करो और notification भी ऑन रखो, क्योंकि मैं बीच बीच में वीडियो रिलीज करता रहूंगा। तो जब भी नया वीडियो आएगा तो आप तक पहुंच जाएगा। हालांकि अभी GPAT 22 रिगार्डिंग ज़्यादातर वीडियो आएगा, बट कुछ वीडियो बीच बीच में आपके लिए आता रहेगा। तो देखो सबसे पहले हम लोग क्या डिस्कशन करते हैं, और ये वीडियो ओवरऑल कोई भी इंस्टीट्यूट में अगर नया department आए ना तो इस तरह का सेम ऑलमोस्ट कॉमन प्रॉब्लम है सब जगह में। फिर भी हम niper रिगार्डिंग बात करेंगे क्योंकि हम niper का ही बात करते हैं ज़्यादातर। तो देखो new department क्या क्या आया है उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। niper हैदराबाद में है natural product, pharmaco informatics and regulatory affairs, ये तीनों department नया आया है niper हैदराबाद में। और niper गुवाहाटी में मेडिकल डिवाइस आया है इस बार, और niper कोलकाता में भी सेम सब्जेक्ट मेडिकल डिवाइसेस आ चुका है। और niper Hajipur में देखो क्या क्या आया है, pharma pharmaceutical analysis and pharmaceutics दोनों कोर सब्जेक्ट है, और अच्छा हुआ niper Hajipur में ये दोनों सब्जेक्ट आ गया है। और अभी कहीं ना कहीं niper Hajipur डेफिनेटली इम्प्रूव करेगा पहले से, क्योंकि कोर department रहना बहुत ज़रूरी होता है किसी भी niper या फिर फार्मा इंस्टीट्यूट में। कहीं भी आप नया इंस्टीट्यूट में भी देखोगे ना, आप अगर एम फार्मा के लिए कहीं पे नया इंस्टीट्यूट है, चाहे प्राइवेट ही क्यों ना हो, उसमें अगर department देखोगे ना तो आप रियलाइज करोगे सबसे पहले स्यूटिक्स से ही शुरुआत करते हैं वो लोग, फिर इस तरह का कोलॉजी आता है, तो इस तरह का सब्जेक्ट ही आता है। नया department I mean core department लाने के सबसे पहले कोशिश करते हैं। तो देखो ये तो हो गया नया department, और नया department कहीं ना कहीं आना तो पड़ेगा ही, अगर नया नहीं आएगा तो किस तरह से शुरुआत कैसे होगा, हर चीज़ पहले नया ही रहते। तो इसका रिगार्डिंग कुछ बातें करेंगे, जो पहले हम प्रोज एंड कॉन्स ओवरऑल बात करेंगे, उसके बाद हम स्पेसिफिक बात करेंगे कि कुछ department का किस तरह का क्या इशू या फिर बेनिफिट हो सकता है। सबसे पहले देखो बेनिफिट का बात करते हैं, प्रोज के बात करते हैं। तो नया department आने से बेसिकली क्या होता है, department ग्रोथ। यहाँ पे मैंने लिख के रखा है कि department ग्रोथ होता है, तो इसका मीनिंग क्या है, department किस तरह से ग्रोथ होता है। सपोज मैं एक department एग्जांपल ले लिया एज एग्जांपल मेडिकल डिवाइसेस। तो मेडिकल डिवाइसेस सबसे पहले कहाँ पे था, niper अहमदाबाद में था, और इतने सालों से था, सिंस 2012 niper Ahmedabad had मेडिकल डिवाइसेस डिपार्टमेंट। तो ये कहीं ना कहीं क्या करता है, मेडिकल डिवाइस जब वहाँ पे था तो एक ही डिपार्टमेंट niper में एक सब्जेक्ट है और 10 से 12 स्टूडेंट ही हर साल जाते हैं, तो बच्चों के बीच भी कंफ्यूज आ जाता है कि ये क्या कौन सा डिपार्टमेंट है और इतने सारे इतने कम सीट है, तो कहीं ना कहीं हर किसी का मन में डाउट आ जाता है कि ये डिपार्टमेंट अच्छा है कि नहीं। और अभी देखो सेम डिपार्टमेंट लगभग 4-5 niper में आ चुका है और 50 प्लस स्टूडेंट है, तो इस तरह से वो डिपार्टमेंट ही ग्रोथ कर जाता है पूरा niper मेडिकल डिवाइसेस के बारे में अभी लोग ऐसे नहीं सोचता जो कुछ साल पहले लोग सोचता था, तो सबको पता चल गया कि मेडिकल डिवाइस काफ़ी अच्छा डिपार्टमेंट है और आने वाला दिनों में काफ़ी अच्छा ग्रोथ करने वाला है। तो इस तरह से एक पूरा पर्टिकुलर डिपार्टमेंट जो नया आता है ना, नया किसी एक niper में आता है, तो इसके वजह से पूरा ग्रोथ कर जाता है, क्योंकि ओवरऑल जो भी स्टूडेंट है, स्टूडेंट का नंबर इंक्रीज हो जाता है, तो इस तरह से वो डिपार्टमेंट ग्रोथ हो जाता है। उसके बाद देखो इंस्टीट्यूट स्टेटस, तो इंस्टीट्यूट का जो भी स्टेटस है वो भी डेवलप होता है। तो इसका पीछे रीजन क्या है, क्यों मैंने इस तरह के इंस्टीट्यूट स्टेटस के बारे में बात बोला। देखो जो हमारा कोर सब्जेक्ट है उसके बारे में आप लोग पहले से जानते हो, आई मीन बी फार्मा के टाइम से, और ज़्यादातर लोग अगर फार्मा फील्ड से ना भी हो तो कोर सब्जेक्ट के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया रहते हैं उनको। तो कोर सब्जेक्ट अगर किसी इंस्टीट्यूट में ना हो, या फिर आप बोल लो ऐसा एक दो सब्जेक्ट जिसके बारे में हर कोई जानते हैं या फिर पॉपुलर सब्जेक्ट है, तो उस वो सब्जेक्ट अगर किसी niper या फिर किसी इंस्टीट्यूट में ना हो तो कहीं ना कहीं लोग 50% स्टूडेंट तो ऐसे ही उस सब्जेक्ट को लेके ना, उस उस इंस्टीट्यूट को लेके थोड़ा मतलब पीछे आ जाता है कि वहाँ पे सीटिक्स ही नहीं है तो किस तरह से क्या करूँ। तो इसका एक एग्जांपल के लिए आप niper Hajipur का एग्जांपल ले सकते हो, जहाँ पे सीटिक्स नहीं था, एनालिसिस नहीं था, तो ये सब इतना मेजर सब्जेक्ट है, अगर कहीं niper पे नहीं आया ना तो उस niper का स्टेटस थोड़ा मतलब डाउन हो जाता है, ठीक है ना, क्योंकि स्टूडेंट आखिरकार इंटरेस्ट नहीं दिखाते है। अगर स्टूडेंट इंटरेस्टेड नहीं है तो उस इंस्टीट्यूट का थोड़ा मतलब प्रॉब्लम आ जाता है। तो ये इंस्टीट्यूट स्टेटस को ग्रोथ कर देता है, जैसे स्यूटिक्स एनालिसिस हो गया, कोलॉजी हो गया, केमिस्ट्री हो गया, इस तरह का सब्जेक्ट जब आ जाता है तो कहीं ना कहीं ज़्यादातर लोग वहाँ पे पहुँचते हैं, तो उसका बेनिफिट होता है। उसके बाद देखा है मैंने लिखा है यूनिटी। यूनिटी क्या होता है, इंप्रूव होता है। तो यूनिटी इंप्रूव किस, किस तरह से होता है, ये किसी पर्टिकुलर niper में सपोज आप कोई भी niper ले लो, सपोज niper गुवाहाटी ले लो, तो niper गुवाहाटी में अभी कितना स्टूडेंट है, लगभग 125 स्टूडेंट है, और कुछ साल पहले तक काफ़ी कम स्टूडेंट था, 50, 60, 70 इस तरह का बहुत कम स्टूडेंट था। तो जहाँ जब स्टूडेंट ज़्यादा हो गया ना तो यूनिटी उसका यूनिटी इंक्रीज हो जाता है। तो यूनिटी इंक्रीज होने के वजह से, स्टूडेंट ज़्यादा होने की वजह से उनका बहुत सारे बेनिफिट हो जो उनको मिलने लगते हैं। कहीं ना कहीं ज़्यादा इंडस्ट्री भी वहाँ पे जाने लगता है क्योंकि स्टूडेंट ज़्यादा है, तो डिफरेंट डिपार्टमेंट कुछ कुछ इंस्टीट्यूट हो, इंडस्ट्री होता है जो सिर्फ एक पार्टिकुलर department का स्टूडेंट लेता है ऐसा नहीं है, उन वो बहुत सारे department से बच्चे सिलेक्ट करते हैं। तो जो कुछ स्टूडेंट का मन में डाउट रहता है ना कि पार्टिकुलर एक department का स्टूडेंट ही इंडस्ट्री में जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। इंडस्ट्री में जब आप जाओगे तब आपको पता लगेगा लगभग लगभग हर department का स्टूडेंट एक इंडस्ट्री में होता है। तो अगर कुछ इंडस्ट्री का ऐसा प्लान रहता है कि हम एक इंस्टीट्यूट में जाएंगे, पर्टिकुलर सपोज niper मोहाली बोल लो, niper मोहाली में जाएंगे और एक के बाद एक हम दूसरा department का स्टूडेंट को ना हम लोग वो करेंगे, इंटरव्यू लेंगे और उसके बाद सिलेक्ट करने के ट्राई करेंगे। तो कहीं ना कहीं दो चार department अगर कम है तो वहाँ पे जाने के लिए थोड़ा वो लोग मतलब पीछे आ सकते हैं, थोड़ा जाना नहीं चाहता है, इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। तो यूनिटी ओवरऑल बढ़ जाता है। और कुछ एडवांटेजेस जैसे आप, आपको मिलने लगता है, इंटर niper स्पोर्ट्स होता है, तो वहाँ पे जितना ज़्यादा बच्चे रहता है इतना ज़्यादा आप पार्टिसिपेट कर पाओगे ना अपना इंस्टीट्यूट की तरफ से, तो आपको कहीं ना कहीं इसका थोड़ा बहुत बेनिफिट मिलता है। हालांकि प्रोफेशनल लेवल में स्पोर्ट्स से इतना ज़्यादा कुछ रिलेटेड तो है नहीं, बट आपका इंस्टीट्यूट ग्रोथ होता है this way. तो ये तो हो गया कुछ एडवांटेज, और ये सब कॉमन एडवांटेज है जो कहीं भी अगर फार्मा फील्ड से ना भी हो, कहीं भी इंस्टीट्यूट में नया department आने से इस तरह का चीज़ें होता है। और एक मैं बोलना चाहूँगा, सपोज आपको किसी रीजन से niper गुवाहाटी में रहना था और सपोज आप इमेजिन करो आप niper गुवाहाटी में एक कोई भी एक पार्टिकुलर department ले लो, रेगुलेटरी अफेयर्स ले लो, तो आपको रेगुलेटरी अफेयर्स से मास्टर करना है और आपका किसी रीजन से नॉर्थ ईस्ट रीजन में रहना है, आपको गुवाहाटी में रहना था, बट अनफॉर्चुनेटली गुवाहाटी में ये department नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप niper छोड़ भी सकते हो, किसी दूसरा कॉलेजेस में आप ज्वाइन हो सकते हो कि आपको ये department गुवाहाटी में नहीं है तो आप niper नहीं जा रहे हो। तो अभी अगर गुवाहाटी में ये सब्जेक्ट आ जाता है तो कहीं ना कहीं ये इस एरिया का स्टूडेंट के लिए ये बेनिफिट हो जाता है कि वो इस इंस्टीट्यूट में जाके ये पार्टिकुलर सब्जेक्ट ले सकते हैं। हालांकि ऐसे प्लेस लेके कुछ बातें नहीं होना चाहिए, बट एनीवे कुछ बच्चों का ऐसा प्रॉब्लम रहता है। अब देखो कुछ डिसएडवांटेज की बात करेंगे कि किस तरह का डिसएडवांटेज आप फेस करते हो, और मैं दुआ करूंगा कि आप लोग इस तरह का डिसएडवांटेज फेस ना करो, बट बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इस तरह का प्रॉब्लम आपको थोड़ा बहुत मिल सकता है। तो देखो सबसे पहले तो फैकल्टी इश्यूज। तो फैकल्टी इश्यूज मतलब क्या है, कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट होता है जहाँ पे कुछ पर्टिकुलर फील्ड से ही फैकल्टी चाहिए होता है। तो ऐसा नहीं है कि niper में नया department आया है तो सब कुछ रेडी रखा है, आपको बस आप बुला रहे हो वहाँ पे जाने के लिए, ऐसा नहीं होता है। धीरे धीरे department ग्रोथ होता है। ये बात आपको अभी सच नहीं लगने से भी आप जब वहाँ पे जाओगे तो धीरे धीरे रियलाइज करोगे कि Hassan Academy सर हाँ सब सच बोल रहा था कि ऐसा ही होता है। वहाँ पे जब आप जाओगे तो आपको रियलाइज हो जाएगा। और कुछ department में फैकल्टी इश्यूज थोड़ा बहुत कम आ सकता है, इसके बारे में मैं बोल दूंगा। उसके बाद है लैब इश्यूज। ये एक बहुत बड़ा इशू है क्योंकि लैब में जो भी हायर स्टडी या फिर रिसर्च लेवल रिसर्च लेवल के काम रहता है ना, उसमें जो भी इंस्ट्रूमेंट वगैरह होता है वो सब काफ़ी कॉस्टली होता है। इतना इजी नहीं होता है कि पहली बार ही department आया है और सब कुछ रेडी हो ना, ऐसा नहीं होता है।
को बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट है, बहुत सारे चीज़ें हैं जो बहुत मल्टीपल department काम कर लेते हैं। जैसे एच हो गया, एच में एनालिसिस का लोग भी काम करता है, स्यूटिक्स का भी थोड़ा बहुत करता है, और नेचुरल प्रोडक्ट का तो पूरा करता ही है, नेचुरल प्रोडक्ट भी रहता है, और थोड़ा बहुत आपका केमिस्ट्री का लोग भी काम कर जाते हैं। तो ये सब कॉमन इंस्ट्रूमेंट है, बहुत सारे लोग कर कर जाते हैं। हालांकि एनालिटिकल टूल जरूर है, बट हर कोई कर लेते हैं। एनएमआर हो गया, इस एलसीएमएस हो गया, इस तरह का चीजें हर कोई कर लेता है, यूवी हो गया, तो इस तरह का चीजें तो मिल जाएगा कोई भी niper में। आई थिंक एनएमआर सब में है कि नहीं मुझे पता नहीं, आई थिंक सब में नहीं है, अगर है भी तो मुझे पता नहीं है, बट कुछ मेजर niper में, टॉप niper में जरूर डेफिनेटली है। तो इस तरह का लैब इश्यूज हो सकते हैं, नया department अचानक से आने से ये लैब इश्यूज मिल सकते हैं। और ये देख लेना, जहाँ भी मेडिकल डिवाइस का नए बच्चे आ रहे हैं ना, तो उनको जरूर मिलेगा, क्योंकि मेडिकल डिवाइस का काम करने का टूल काफ़ी डिफरेंट होता है, थ्री डी प्रिंटर और ना जाने क्या क्या होता है उनका, तो उनका थोड़ा काम करने का तरीका भी अलग होता है, तो उनको लैब इश्यूज हो सकता है नया niper में। जो niper सबसे पहले से जिस niper में था, जैसे niper अहमदाबाद हो गया, उन्होंने तो मेडिकल डिवाइस में इतना सारा काम कर लिया, इतना सारा पीएचडी लोग भी कंप्लीट हो गया, तो वहाँ पे कोई भी इशू नहीं होगा। थोड़ा बहुत एक किसी पार्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट का हो सकता है, बट ज़्यादा नहीं होगा। उसके बाद देखो लास्ट प्लेसमेंट इश्यूज। तो प्लेसमेंट इश्यूज ये एक काफ़ी मेजर पॉइंट है और ज़्यादातर स्टूडेंट इसी के ऊपर बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करता है कि प्लेसमेंट ठीक है कि नहीं, और कहीं ना कहीं niper तक अब अगर पहुंच गया ना तो प्लेसमेंट बहुत ज़्यादा मैटर कर जाता है। अगर आपको अच्छा प्लेसमेंट नहीं मिला, niper का एक one of the best benefit ही यही है कि प्लेसमेंट। दूसरा किसी भी इंस्टीट्यूट से आप एम फार्म किया और niper से एम एस किया तो एम एस या फिर एम फार्म किया तो यही बहुत ज़्यादा department डिफरेंस आ जाता है कि प्लेसमेंट बहुत अच्छे खासा मिल जाता है। तो अगर प्लेसमेंट इश्यूज हो गया तो ये किस तरह से होता है, नया department आने की वजह से शायद इंस्टीट्यूट मतलब इंडस्ट्री कम आ, आ सकता है, या फिर नया नया है तो प्लेसमेंट इश्यूज हो सकते हैं जो कि कुछ साल बाद जाके डेफिनेटली सोल्व हो जाते हैं। तो ये सब तो हो गया कुछ ओवरऑल बातें जो कोई कोई भी इंस्टीट्यूट में अगर नया department हुआ तो ये सब प्रॉब्लम हो सकते हैं। अब देखो कुछ फार्मास्यूटिकल फील्ड का कुछ बात कर देंगे कि कौन सा department को ज़्यादा प्रॉब्लम या फिर कुछ प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, इस तरह का बात है। तो देखो एक department है नेचुरल प्रोडक्ट जो niper हैदराबाद में आया है, तो आपको पता होना चाहिए कि नेचुरल प्रोडक्ट का जो भी लैब होता है तो वो किस तरह से होता है, लैब में क्या क्या इंस्ट्रूमेंट यूज होता है, तो उसको अगर आपको पता रहेगा ना तो आपको ये पता लग जाएगा कि नेचुरल प्रोडक्ट को लैब रिलेटेड इशू हैदराबाद में ऑलमोस्ट नहीं आने वाला है। तो ये क्यों मैं बोल रहा हूँ लैब रिलेटेड इशू नहीं आने वाले, क्योंकि मुझे पता है कि मैं जब वहाँ पे था, अहमदाबाद में था, तब मैंने खुद देखा हूँ कि जो भी नेचुरल प्रोडक्ट के स्टूडेंट होते हैं उनका और medical sorry not medical natural product और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का, आई मीन मेडिसिनल केमिस्ट्री का एक ही लैब होता है। तो उनमें काम करने का जो भी लैब का प्रॉब्लम है या फिर लैब का जो भी आपका इंस्ट्रूमेंट वगैरह है वो सब शेयर ही करते हैं वो लोग। जैसे कॉलम क्रोमेटोग्राफी हो गया, एल टी एल सी हो गया, उसके बाद एच पी एल सी वगैरह भी वो लोग एनालिसिस के साथ शेयर कर सकते हैं। तो ऑलमोस्ट कुछ तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा। हाँ, फैकल्टी में शायद थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है, बट उनका सब्जेक्ट भी फार्मास्यूटिकल एनालिसिस और मेडिसिनल केमिस्ट्री के साथ रिलेटेड होता है, ज़्यादातर रिलेटेड होता है। एक दो पर्टिकुलर सब्जेक्ट होता है जो प्लान के ऊपर होता है, तो वो उनके लिए नेचुरल प्रोडक्ट का डिपार्टमेंट का फैकल्टी चाहिए होता है, तो उनको कुछ इस तरह का इशू नहीं होगा मेरे हिसाब से। फैकल्टी का थोड़ा बहुत इशू आ सकता है, बाकी कुछ लैब का तो इशू नहीं आएगा। और देखो दूसरा है रेगुलेटरी अफेयर्स। तो रेगुलेटरी अफेयर्स में मुझे जितना पता है लैब रिलेटेड काम बहुत कम होता है उनका। मोस्टली मैंने इसके ऊपर वीडियो बना है, आप जाके देख लेना। उनका ज़्यादातर काम लीगल वर्क वगैरह भी होता, वर्क ही होता है। क्या होता है क्या नहीं मैंने उस वीडियो में डिस्कस कर लिया, आप जाके एक बार देख लेना। तो ये सब है कुछ ओवरऑल बातें जो आगे जाके आपको आ, मिल सकता है या फिर आप फेस कर सकते हो। और आप बोल सकते हो कि पहले क्यों नहीं बोला जब तक एडमिशन नहीं हुआ था। तो देखो कुछ बच्चों का एडमिशन अभी भी चालू है, और ये बातें पहले इसलिए नहीं बोला मैंने क्योंकि कहीं ना कहीं ये सब प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। आपका पहला एक साल तो होगा थ्योरेटिकल ज़्यादा होता है और सेकेंड हाफ में आपका लैब रहता है, और सेकेंड ईयर में जब पहुंच जाओगे ना तब पूरा प्रोजेक्ट शुरू हो जाता है। तो तब तक काफ़ी niper काफ़ी फास्ट काम करता है, तो ज़्यादातर चीज़ें डेवलप कर लेगा और जो भी प्रॉब्लम रहेगा वो वहाँ पे जाके आप फेस कर लोगे या फिर सोल्व कर लोगे। तो एनी how anyway, तो thanks for watching and keep sharing my video. Like वगैरह कर देना अगर ठीक लगा है तो, एंड शेयर कर दो अपने जूनियर को मेरा चैनल के बारे में थोड़ा शेयर कर देना, क्योंकि मैं ट्वेंटी टू का वीडियो सीरीज अब अपलोड करने लगा। थैंक्स।